हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अजय कुमार साहनी आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल sahani construction में। तो आज का video friend, how to calculate the quantity of material in brass, ठीक है ना। तो आप जो भी साइट्स पर जो क्वांटिटी को कैलकुलेट करते हैं, ज़्यादातर जो है नॉर्मल साइट्सों पर जो है फिट में यूज़ होता है, कोई भी मेजरमेंट फिट या मीटर में यूज़ होता है, ठीक है ना। तो यदि मान लीजिए कि कोई भी आपके साइट पे मटेरियल आता है, चाहे वो सैंड आता है, ठीक है ना, चाहे वो एग्रीगेट आता है, ठीक है ना, तो आप क्या करते हैं, सिंपली आपको यदि कैलकुलेट करना हो कि उस व्हीकल में उस जो आने वाले मटेरियल, चाहे वो ट्रक में आया हुआ है चाहे वो ट्रैक्टर में आया हुआ है, वो कितना कितना मटेरियल है, तो आप ज़्यादातर देखते होंगे क्यूबिक फिट में कैलकुलेट करते होंगे, ठीक है ना। सिंपल उसका लेंथ मेजरमेंट करते होंगे, उसका विड्थ मेजरमेंट करते होंगे और उसका हाइट मेजरमेंट करते होंगे, तो वो आपके पास क्यूबिक फिट में जो आपके पास क्वांटिटी आ जाता है, ठीक है ना। और आपने सीखा होगा कि उसको किस तरीके से क्यूबिक मीटर में चेंज करते हैं। तो आज की वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि किसी भी क्यूबिक फुट क्वांटिटी या क्यूबिक मीटर क्वांटिटी को किस तरीके से आप brass में चेंज कर सकते हैं। brass भी एक जो है मेजरमेंट की यूनिट है जो कि बहुत रेयर देखते हैं आजकल साइटों पे यूज़ करते हैं, लेकिन ये बहुत ही पुराना मेजरमेंट यूनिट है। यदि आप साइट इंजीनियर हैं या सुपरवाइज़र हैं या सिविल रिलेटेड से किसी भी डिपार्टमेंट में हैं तो इस मेजरमेंट यूनिट के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो आज हम brass के बारे में बात करेंगे कि एक brass में कितने क्यूबिक फीट होते हैं, ठीक है ना, या क्यूबिक फीट को किस तरीके से हम brass में कन्वर्ट करते हैं, या फिर एक brass में कितना केजी होता है। तो हमारे एक सूरज कुमार नाम के जो एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने उन्होंने जो मेरे से कल क्वेश्चन पूछा था कि एक brass में कितना केजी होता है, तो मैंने सोचा कि काफ़ी अच्छा उन्होंने क्वेश्चन पूछा था, तो मैंने सोचा इसका एक मैं वीडियो बना देता हूं ताकि सभी लोगों को पता लग पाए इस brass यूनिट के बारे में, ठीक है ना। तो thank you सूरज, क्योंकि उन्होंने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा था, ठीक है ना, और ये हम सभी के लिए जो बहुत ही ज़रूरी है कि इसके बारे में हमें सभी को पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही नए वीडियो देखने के लिए आप बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ वो आपको आइकन नोटिफिकेशन और जीमेल के थ्रू आपके पास जल्द से जल्द नोटिफिकेशन के थ्रू पहुंच पाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने एक ट्रक का मेजरमेंट लिया है जो कि मेरे कंस्ट्रक्शन साइट पर ज़्यादातर आता है। देखिए उस ट्रक का जो लेंथ है फ्रेंड देखेंगे वो है तेरह फीट नौ इंच। कितना है? तेरह फीट नौ इंच है। और यदि आप उसको डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो सिंपल वो हो जाएगा तेरह पॉइंट पचहत्तर फीट हो जाएगा, ठीक है ना, डेसिमल में, ठीक है ना। और उसकी विड्थ जो है वो आठ फुट चार इंच है और इसको आप डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो ये आठ पॉइंट तैंतीस फीट हो जाएगा, ठीक है ना। और हाइट है उसका तीन फुट छः इंच, तो इसको यदि आप डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो वो हो जाएगा तीन पॉइंट पचास फीट हो जाएगा, ठीक है ना। यदि आपको ये डेसिमल में कन्वर्ट नहीं करने आता है तो वेरी सिंपल है। देखिए जो तेरह फुट है वो तो कंप्लीट है ही है, कोई दिक्कत नहीं है। जो इंच है उसे ही जो मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ फीट में, कैसे करते हैं हम सबको पता है कि एक फीट में कितना इंच होता है फ्रेंड, बारह इंच होता है, ठीक है ना। और बात करें यदि एक इंच में, तो एक इंच में होता है वन अपॉन में बारह फीट, सिंपल। तो हमें निकालना है यहाँ पे नौ इंच का, तो क्या करेंगे, नौ inch is equal to nine into one upon बारह फीट। और इसे यदि आप सॉल्व करेंगे, देखेंगे यहाँ पर तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तो ये तीन अपॉन चार फीट आ रहा है। और इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये जीरो पॉइंट पचहत्तर के बराबर आ जाएगा। तो इसी तरीके से आप सारे को जो है कन्वर्ट कन्वर्ट कर सकते हैं डेसिमल में, चार इंची को भी छः इंची, ठीक है ना। तो देखिए अब मुझे जो इसका क्वांटिटी कैलकुलेट करना है तो सिंपल मुझे क्या पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा, इसका वॉल्यूम। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला आप सभी को पता होगा क्या होता है। किसी भी चीज़ का यदि आप वॉल्यूम निकालते हैं तो क्या होता है formula, length into width into में हाइट। तो लेंथ मेरे पास दिया है तेरह फुट नौ इंच, विड्थ है आठ पॉइंट चार इंच, ठीक है ना, आठ फुट चार इंच, और उसका हाइट दिया है तीन फुट छः इंच। तो तीनों को आपस में मल्टीप्लाई करूंगा तो इसका आंसर आ रहा है चार सौ पॉइंट अट्ठासी क्यूबिक फीट। कितना आ रहा है, चार सौ पॉइंट अट्ठासी क्यूबिक फीट। आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आगे मेरे पास उस ट्रक का जो है क्यूबिक फीट में क्वांटिटी। तो यदि आप इसको जो है क्यूबिक मीटर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नोट करके कहीं लिख लीजिए, फार्मूला है, ठीक है ना, कि एक मीटर क्यूब में होता है आपके पास पैंतीस point three one four seven feet cubic feet, और एक क्यूबिक फीट में होता है friend zero point zero eight two eight three metre cube, ठीक है ना फ्रेंड। तो ये आपको नोट करके रखना होगा। और देखिए यदि एक क्यूबिक फीट में zero point zero two eight three metre cube होता है तो चार सौ पॉइंट अट्ठासी क्यूबिक फीट में कितना होगा, तो सिंपली चार सौ पॉइंट अट्ठासी को यदि आप मल्टीप्लाई कर देते हैं zero point zero eight two eight three से, तो आपके पास वो जो क्वांटिटी आ जाएगा क्यूबिक फुट से कन्वर्ट होके क्यूबिक मीटर में। तो यहाँ पे देखेंगे उस ट्रक में जो है ग्यारह पॉइंट चौंतीस क्यूबिक मीटर जो है क्वांटिटी है, ठीक है ना, इन in cubic metre, चाहे वो सैंड हो चाहे वो एग्रीगेट हो, दोनों के लिए कैलकुलेशन है सिंपल, ठीक है ना। अब हम चलते हैं brass के ऊपर, ठीक है ना। देखिए हम सबको पता है, यदि आप इंटरनेट पे सर्च भी करेंगे तो देखिए एक brass जो है होता है वो हंड्रेड फीट के इक्वल होता है। कितना? एक brass जो होता है वो हंड्रेड फीट के इक्वल होता है। उस तरीके से यदि आप, आपको ये पता लगाना है कि उस ट्रक में कितना brass है, यदि brass में आप कैलकुलेट करना चाहते हैं क्वांटिटी को, तो सिंपल आप क्या करें कि volume of truck in brass, तो जो आपके पास क्वांटिटी था क्यूबिक फीट में, जो कि hundred point eighty eight cubic feet था, उसको आप डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से, तो वो आपके आ जाए, वो आपका आ जाएगा brass में, ठीक है ना। क्योंकि आप देखिए यहाँ से एक क्यूबिक फीट के यदि आप वैल्यू निकालेंगे तो वो वन अपॉन हंड्रेड brass हो जाएगा। यदि एक क्यूबिक फुट में वन अपॉन हंड्रेड brass है तो चार सौ पॉइंट अठासी क्यूबिक मीटर में तो वन अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सिंपली आप इसको जब डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा four point zero zero brass, यानी कि उस ट्रक में मेरे पास चार brass क्वांटिटी है, ठीक है ना, एग्रीगेट का, ठीक है ना। तो अब देखिए, अब इसको आपको कन्वर्ट करना है कि कितना केजी बनेगा, सिंपल। और साथ ही मैं आपको बताता हूँ कि वन brass में कितना केजी होता है। तो देखिए आप सिंपल यहाँ पे देखिए कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, यदि आपने पिछला वीडियो मेरा अभी तक नहीं देखा है, पिछला वीडियो मैंने बताया था कि वन सी एफ टी जो है फिफ्टी वन के जी के बराबर होता है। कितना? वन सी एफ टी जो है फिफ्टी वन के जी के बराबर होता है, ठीक है ना। तो वो वीडियो अभी तक यदि आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे आपको लिंक दिख रहा होगा और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वो आप वीडियो जाके देख सकते हैं कि कैसे जो है वन सी एफ टी जो है फिफ्टी वन के जी के बराबर होता है। तो वहां से देखिए, यदि एक सी एफ टी में फिफ्टी वन के जी होता है तो हंड्रेड सी एफ टी में कितना होगा, fifty one hundred K G simple. और वन हंड्रेड सी एफ टी जो किसके बराबर होता है, वन brass. तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि वन brass में जो है फिफ्टी वन हंड्रेड के जी होता है एग्रीगेट, क्योंकि ये मैंने कैलकुलेशन एग्रीगेट के लिए किया था, तो यहाँ पे आप एग्रीगेट की ही बात करेंगे। तो वन brass में fifty one hundred K G aggregate होता है, राइट। अब देखिए यहाँ पर उस ट्रक में टोटल क्वांटिटी कितना था फ्रेंड, तो चार brass था। तो चार brass is equal to क्या हो जाएगा, चार इंटू फिफ्टी वन हंड्रेड, यानी कि बीस हजार चार सौ के जी जो है एग्रीगेट है उस, उस आई मीन ट्रक में या उस व्हीकल में, ठीक है ना। और बीस हजार चार सौ के जी के यदि आप चाहते हैं क्विंटल में कन्वर्ट करना, सिंपली आप इसे हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाएगा दो सौ चार क्विंटल, ठीक है ना। या उसको आप चाहते हैं उस क्विंटल को टन में कन्वर्ट करना, तो सिंपली आप दो सौ चार क्विंटल को आप डिवाइड करेंगे दस से, तो वो आपके पास आ जाएगा टन में, ठीक है ना। तो कितना टन आ रहा है फ्रेंड, बीस पॉइंट चार टन आ रहा है, ठीक है ना। और आज की वीडियो के अपडेट में फ्रेंड्स यही था, और मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें ठीक है ना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। और अभी तक यदि आप हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारे साथ जुड़ जाएंगे और कोई भी इस टाइप का इंफॉर्मेशन मैं अपलोड करूंगा तो वो आपको आइकन नोटिफिकेशन और जीमेल के थ्रू आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगा। और आपको भी किसी और मेजरमेंट यूनिट्स के बारे में जानना है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, ठीक है ना, मैं उसका वीडियो आपको बहुत ही जल्दी अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना। तो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।